तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग ट्वेल्थ क्लास का उर्दू पढ़ने वाले हैं। चैप्टर नंबर 18 और 19 दो चैप्टर को आज के इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। जी हाँ, एक ही वीडियो में दो चैप्टर कंप्लीट हो जाने वाला है क्योंकि ये दोनों चैप्टर गज़ल है। चैप्टर नंबर 18 यानी कि अठारहवां चैप्टर से आप लोग का गज़ल स्टार्ट हो रहा है और टोटल आप लोग को छः गज़ल, सिक्स गज़ल आप लोग को पढ़ना है। दो गज़ल मिर्ज़ा गालिब का पढ़ना है, दो गज़ल यगाना चंगेज़ी का पढ़ना है और दो गज़ल खलीलुर रहमान आज़मी का पढ़ना है। टोटल छः गज़ल। तो आज के इस वीडियो में हम लोग दो गज़ल को पढ़ लेंगे एकदम कंप्लीट। हर एक गज़ल के प्रत्येक लाइन को पढ़कर खुलासा करूँगी, उसका अर्थ बताऊँगी। आप लोग टेंशन फ्री रहिए, इन दोनों चैप्टर से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ये जिम्मेदारी आप लोग हम पर छोड़ दीजिए। हर एक एक पॉइंट मैं आप लोगों को बता दूँगी। बस आप लोगों को जो बताया जा रहा है, जो पढ़ाया जा रहा है, उसको ध्यान से समझ कर पढ़ें और याद रखें चीज़ों को, ठीक है। तो चैप्टर नंबर 18 में पहला गज़ल है मिर्ज़ा गालिब का, पहली गज़ल है, और चैप्टर नंबर 19 में दूसरी गज़ल, यानी कि दूसरी गज़ल चैप्टर नंबर 19 बन गया है, ठीक है। तो 18 और 19 को यानी कि दोनों गज़ल जो कि मिर्ज़ा गालिब है, यानी कि आज के इस वीडियो में हम लोग मिर्ज़ा गालिब की गज़ल को कंप्लीट पढ़ लेने वाले हैं, समझ लेने वाले हैं और खुलासा कर देने वाले हैं, और मिर्ज़ा गालिब के बारे में भी सारा डिटेल्स आज के इस वीडियो में हम लोग समझ जाने वाले हैं। फिर इसका जो अगला वीडियो आएगा उसमें हम लोग यगाना चंगेज़ी के दो गज़ल को पढ़ेंगे और फिर उसके अगले वीडियो में खलीलुर रहमान आज़मी के दो गज़ल को पढ़ेंगे। तो इस तरह तीन वीडियो में छः चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मिर्ज़ा गालिब के बारे में सबसे पहले सारा डिटेल्स समझ लेते हैं, क्योंकि मिर्ज़ा गालिब मशहूर शायरों में से एक है और जहाँ पर गज़ल की बात हो और वहाँ पर मिर्ज़ा गालिब का नाम ना लिया जाए तब तो गज़ल ही अधूरा है। देखिए, गज़ल नॉर्मली मतलब बोला जाता है कि गज़ल शेर व शायरी की तरह ही लिखी जाती है और गज़ल में ज़्यादातर इश्क व आशिकी, इश्क व मोहब्बत की बातें होती है, लेकिन ये ख़यालात बहुत पहले पहले के ज़माने में था। अब गज़ल में ना तरह तरह के टॉपिक्स जुड़ चुके हैं, सियासी, मजहबी, सभी तरह के। अब हर एक टॉपिक पर गज़ल लिखा जाता है। गज़ल में इश्क व आशिकी की भी बातें होती है, ज़िंदगी की हकीकत बयान किया जाता है गज़ल में, सियासी, मजहबी, सभी तरह के टॉपिक अब गज़ल में जुड़ चुके हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर हम बात करें मिर्ज़ा गालिब की गज़ल की, तो मिर्ज़ा गालिब ज़्यादातर इश्क व मोहब्बत से रिलेटेड ही आप बोल सकते हैं गज़ल लिखे हैं और भी ज़िंदगी की हकीकत भी बयान की है गज़ल पर, लेकिन मिर्ज़ा गालिब जो है ना ज़्यादातर इनकी इश्क हकीकी और इश्क मिजाजी दो होता है। देखिए, एक होता है इश्क हकीकी और एक होता है इश्क मिजाजी। इश्क हकीकी का मतलब होता है वैसा इश्क जो खुदा से की जाए, ठीक है ना, उसको कहते हैं इश्क हकीकी। खुदा से मोहब्बत जो होता है ना उसको कहते हैं इश्क हकीकी। लेकिन जब आप किसी व्यक्ति से, मतलब इस दुनिया में किसी व्यक्ति से मोहब्बत कर रहे हैं और उसके लिए गज़ल लिख रहे हैं उसकी याद में, तो वो हो जाएगा इश्क मिजाजी, ठीक है ना। तो ज़्यादातर मिर्ज़ा गालिब जो है वो इसके हकीकी पर ध्यान दिए थे और इसी पर गज़ल लिखा करते थे। इसी बात पर मिर्ज़ा गालिब की एक शेर मैं अर्ज़ करती हूँ, बहुत ही अच्छा शेर है, मतलब आप लोग अगर आप लोग को अच्छा लगेगा तो कमेंट में लिख कर बताइएगा। अचानक मुझको याद आ गया, अच्छा है इसीलिए मैं आप लोगों को सुना रही हूँ। मिर्ज़ा गालिब की एक शेर है कि सिर झुकाने से नहीं होती है नमाज़ अदा, दिल झुकाने पड़ते हैं। सिर झुकाने से नहीं होती है नमाज़ अदा, दिल झुकाने पड़ते हैं। गालिब ने तोड़ दी इस ख्याल में तस्बीह, गालिब ने तोड़ दी इस ख्याल में तस्बीह कि नाम क्यों लो गिन गिन कर उसका जो देता है बेहिसाब हमें। वाह वाह, क्या बात है। अगर आप लोगों को इसका मतलब पता है तो आप लोगों को ज़रूर ये शेर बहुत ही अच्छा लगा होगा। कमेंट में लिखकर बताइएगा कैसा लगा। इनकी माली हालत अच्छी नहीं थी, पैसों की बहुत ज़्यादा किल्लत थी और फिर गदर का हमला हो गया उस वक्त। अभी तो मिर्ज़ा गालिब नहीं, इनकी मौत हो गई, मतलब मिर्ज़ा गालिब जब थे और उस वक्त गदर का हमला हुआ था, तब तो उस वक्त इनकी ऐसी हालत हो गई थी ना कि अपने अपने कपड़े, यहाँ तक कि बर्तन वगैरह भी इनको बेच देने पड़े पैसों के लिए। इतना ज़्यादा इनके पास पैसों की कमी हो गई थी। पेंशन वगैरह मिलता था, उसी से इनकी रोज़ी रोटी चलती थी, बाकी और कुछ नहीं था। गरीबी के वजह से ये और आगे नहीं बढ़ पाए। लेकिन हाँ, मिर्ज़ा गालिब ये खुद बात कहते हैं और ये खुद मानते भी हैं कि मुझे उर्दू शायरी में वो ओहदा नहीं मिला जो उन्हें, जो मुझे मिलना चाहिए था। मिर्ज़ा गालिब क्या कहते हैं, खुद अपने आप को कहते हैं कि मुझे उर्दू शायरी में वो ओहदा नहीं मिला जो मुझे मिलना चाहिए। और ये बात बिल्कुल सही है। मिर्ज़ा गालिब जो है ना, उर्दू में भी शायरी किए थे, फ़ारसी में भी, मतलब ज़्यादातर तो फ़ारसी में शेर व शायरी लिखे थे, उर्दू में तो बहुत कम, लेकिन सबसे ज़्यादा मशहूर और इनको मकबूलियत जो हासिल हुई वो उर्दू शायरी से हुई, जबकि उर्दू शायरी में ये बहुत कम शेर व शायरी लिखे थे। तो ये बात सही है कि मिर्ज़ा गालिब जो है ना बहुत ज़्यादा गरीब थे और शायद यही वजह हो सकता है कि मिर्ज़ा गालिब को उर्दू शायरी में वो ओहदा, वो पोस्ट नहीं मिला जो उनको ओहदा मिलना चाहिए था। खैर, ये सब बात हटाते हैं और मिर्ज़ा गालिब के बारे में समझते हैं। इनका पूरा नाम था असदुल्लाह बेग खां। अगर ऑप्शन में असदुल्लाह बेग खां आप लोग को दिखाई देगा जिस भी ऑप्शन में, उसको टिक कर देना है। क्वेश्चन पूछेगा कि मिर्ज़ा गालिब का पूरा नाम क्या है, ऑप्शन में दिया रहेगा असदुल्लाह बेग खां, उसको टिक कर दीजिएगा। अगर बाई चांस असदुल्लाह बेग खां नहीं दिया है ऑप्शन में, तो ज़रूर ऑप्शन में दिया रहेगा असदुल्लाह खां गालिब। तो असदुल्लाह खां गालिब अगर ऑप्शन में रहेगा तो उसको टिक कर देना है। दोनों तो एक साथ कभी देगा नहीं, या तो असदुल्लाह बेग खां देगा ऑप्शन में, नहीं तो असदुल्लाह खां गालिब देगा। तो दोनों में से कोई भी दिया रहे टिक कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। मिर्ज़ा गालिब की पैदाइश हुई थी, यानी कि जन्म इनका हुआ था 27 दिसंबर सत्रह सौ संतानवे ईस्वी को अपने नानिहाल आगरा में। नानिहाल मतलब आप लोग समझते हैं ना, नानी नानिहाल का मतलब होता है नानी का घर। एक बार हुआ ये था ना, लड़के को लड़की वाले देखने के लिए आए थे और वो लड़का काफ़ी पढ़ा लिखा था, महीने में तीस चालीस हज़ार कमा ही लेता होगा। लड़की वाले देखने के लिए आए, लड़की वाले आए थे देखने के लिए। और लड़का एकदम तैयार होकर पैंट शर्ट पहना था और बहुत ही अच्छा ऑफिस ऑफिशियल दिखाई दे रहा था, ठीक है। उसके बाद से लड़की वाले आकर पूछे, बाबू तुम्हारा नानिहाल कहाँ है? <laughs> ठीक है। अब वो लड़का जो हाई फाई था, मतलब उसको नानीहाल पूछना चाहिए तो लड़की वाले पता है क्या बोले, तुम्हारा नौनिहाल कहाँ है। नानीहाल तो ठीक है, नानीहाल समझ में आ जाता है कि हाँ नानी का घर। अब लड़की वाले पूछ रहे तुम्हारा नौनिहाल कहाँ है। लड़का सुनकर अब चुपचाप है, नौनिहाल मतलब क्या होता है। तब फिर लड़का पूछा लड़की वालों से, नौनिहाल मतलब तो नानी का घर। अच्छा, तब उसको समझ में आया नानी का घर, तब वो लड़का बताया। लेकिन वो लड़का नौनी नौनिहाल नहीं जानता था ना, इसीलिए लड़की वाले उसको रिजेक्ट कर दिए लड़के को। सोचिए, इतना अच्छा खासा लड़का था, महीने का तीस चालीस हज़ार, बहुत ही अच्छा खानदान से बिलोंग भी करता था, लेकिन सिर्फ नौनिहाल कहाँ है, नौनिहाल किसे कहते हैं ये नहीं बता पाया, तो लड़की वाले लड़के को रिजेक्ट कर दिए। सोचिए, मतलब क्या बताया जाए, ऐसे ऐसे लोग हैं इस दुनिया में। तो ये बात मुझको हमेशा याद रहती है, जब भी नानिहाल बात आता है ना तो ये बात अचानक से माइंड में आ जाती है, ठीक है। तो नानिहाल का मतलब याद रखिएगा, नानी का घर या फिर मामा के घर को कहते हैं नानिहाल, क्योंकि जहाँ पर नानी रहेंगी वहीं पर मामा भी रहेंगे ना, नानी के बेटे को ही तो मामा कहते हैं। चलिए, तो 27 दिसंबर सत्रह सौ संतानवे, ये भी याद रखना है, कभी कभी डेट भी पूछ देता है कि मिर्ज़ा गालिब कहाँ कब पैदा हुए। ऑप्शन में दिया रहेगा 27 दिसंबर सत्रह सौ संतानवे को अपने नानीहाल आगरा में, नानी का घर था इनका, ठीक है। और इनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम था मिर्ज़ा अब्दुल्लाह बेग, याद रखिएगा मिर्ज़ा अब्दुल्लाह बेग इनके पिताजी का नाम। और माताजी का नाम यानी कि माँ का नाम था, वालिदा का नाम इज़्ज़तुन इज़्ज़तुन्निसा बेगम, क्या नाम था, इज़्ज़तुन्निसा बेगम। और इनके चचा का नाम था नसरुल्लाह बेग खां। चचा का नाम याद रखना इसलिए ज़रूरी है ना, क्योंकि मिर्ज़ा गालिब की परवरिश इनके चचा नसरुल्लाह बेग भी किए थे। मिर्ज़ा गालिब अभी पाँच साल के थे ना, तभी उनके पिता यानी कि वालिद मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग का इंतकाल हो गया पाँच ही साल की उम्र में। तो फिर मिर्ज़ा गालिब की परवरिश उनके चचा किए थे नसरुल्लाह बेग खां, ठीक है। और नाना का नाम याद रखना है ख्वाजा मिर्ज़ा ग़ुलाम हुसैन खां। इन चारों में से कोई ना कोई किसी ना किसी एक का नाम ज़रूर पूछेगा। या तो वालिद का नाम पूछ सकता है कि मिर्ज़ा गालिब के वालिद का नाम क्या है, ऑप्शन में मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग दिया रहेगा, टिक कर दीजिएगा। या फिर वालिदा का पूछ सकता है, नहीं तो चचा का पूछ सकता है। इन तीनों में से पूछेगा। वैसे तो नाना का अभी तक पूछा नहीं है, लेकिन याद रखिएगा, हो सकता है कि इस बार पूछ दे, क्या गारंटी है बिहार बोर्ड की। आगे बढ़ते हैं। तेरह बरस की उम्र में खानदान खानदान लोहार में इलाही बख्श खां मारूफ की बेटी उमराव बेगम से मिर्ज़ा गालिब की शादी हुई थी। कितने साल की उम्र में? तेरह साल की उम्र में। किसकी लड़की से? तो इलाही बख्श खां मारूफ की लड़की यानी कि बेटी उमराव बेगम से मिर्ज़ा गालिब की शादी हो गई थी। और उसके बाद से शादी हो जाने के बाद दिल्ली में ये मुस्तकिल क़याम इख्तियार कर लिए, यानी कि हमेशा रहने के लिए दिल्ली चले गए। लेकिन पेंशन के चक्कर में, पेंशन के सिलसिले में ये कलकत्ता भी आए, जगह जगह गए, ठीक है, लेकिन दिल्ली मुस्तकिल क़याम के खातिर चले गए थे अपने शादी के बाद, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
और यही मैं आप लोगों को बताई, मिर्ज़ा गालिब की दिन दशा जो है ना बहुत गरीबी में गुजरी, मतलब पैसों की बहुत ज़्यादा किल्लत थी इनके पास, अब माली हालत बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी, तो इसलिए पेंशन के को लेकर इनको जगह जगह दौड़ना पड़ा था, ठीक है। और इधर उधर करते में ही इनका इंतकाल हो गया पंद्रह फरवरी 1869 यानी कि अट्ठारह सौ उनहत्तर में। बहुत ज़्यादा मतलब, और यही हाल मतलब गरीबी की वजह से इनके शरीर पर अच्छा कपड़ा भी नहीं रहता था। कपड़ा कभी इनको तो एक बार ऐसा आ गया था, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई कि कपड़ा भी बेचना पड़ा, बर्तन भी बेचना पड़ा था। तो इनको कहीं से दावत आया था, एक बार की बात है, मिर्ज़ा गालिब को कहीं से दावत में बुलाया गया था और उस दावत में जो भी व्यक्ति जा रहा था सभी लोग अच्छे अच्छे कपड़े पहन कर जा रहे थे। अब मिर्ज़ा गालिब के पास अच्छे कपड़े थे नहीं, फटा फटा पुराना वही कुर्ता था, ठीक है, वही पहन कर चले गए। सभी लोग को देख कर लगा कि ये भिखारी कहाँ से आ गया है, वो थे मिर्ज़ा गालिब, तो भगा दिया लोग वहाँ से, जाओ तुमको कौन बुला दिया है यहाँ पर, ठीक है। और उसके बाद से क्या किए मिर्ज़ा गालिब, बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस किए कि देखो हमको कोई पहचान भी नहीं पाया, क्योंकि मैं फटा कपड़ा पहना हूँ इसी वजह से, मतलब अच्छा कपड़ा नहीं पहना हूँ इसी वजह से मुझको भगा दिया लोग। उसके बाद से वापस आए शर्मिंदगी महसूस करते हुए मिर्ज़ा गालिब घर, और अच्छा कपड़ा पहनकर एकदम नहा धोकर तैयार होकर बाल झाड़कर कुर्ता पजामा अच्छा से पहनकर और फिर गए दावत खाने के लिए। और गए तब देखकर बोला लो अच्छा मिर्ज़ा गालिब है, आइए आइए आइए। अंदर भेजा गया और गए अंदर ना तो कुर्ता निकाल कर और जो भी होता है खाना वगैरह उसी में कुर्ते को क्या कर दिए, डुबो दिए। और, और ये सभी लोग देख रहे थे, सभी लोग दावत खाने आए थे, सभी लोग बड़े बड़े लोग वहाँ पर बैठे, सभी लोग चौंक गए कि मिर्ज़ा गालिब ये क्या कर रहे हैं। और उसी वक्त मिर्ज़ा गालिब ये शेर कहे थे कि गंदे लिबास देख कर तू फैसला न कर, ये कौन सा दरख्त है फल बताएगा। यानी कि गंदे लिबास देख कर तुम ये फैसला मत करो कि आदमी कैसा है, ये कौन सा दरख्त है, यानी कि आदमी किस तरह का इंसान है, उसकी शख्सियत कैसी है, ये उसका फल बताएगा। यानी कि कौन सा दरख्त है ये उसका फल बताएगा। बाहर से देखकर ये अंदाज़ा नहीं लगाना चाहिए कि आदमी गरीब होगा या फिर अमीर होगा या फिर बकवास, मतलब आप बोल सकते हैं गंदा होगा या फिर जैसा भी होगा। बाहर से देखकर नहीं अंदाज़ा लगाना चाहिए, उसके क्वालिटी, उसके हुनर को देखकर, मतलब वो कौन सा दरख्त है ये उसका फल बताएगा, वो कौन सा इंसान है वो उसकी क्वालिटी, उसका हुनर बताएगा, उसकी काबिलियत बताएगी। और वहीं पर ये शेर पढ़े थे। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। वैसे मिर्ज़ा गालिब ना मतलब मेरे लिए बहुत ही बड़े शायर हैं, इतनी गरीबी के बावजूद भी ये अपनी शेर व शायरी नहीं छोड़े और हमेशा ये मतलब हार नहीं माने थे, अपनी ज़िंदगी से कभी हार नहीं माने थे। ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं ना, परेशानी आती है तो हार मान लेते हैं, मेरी ज़िंदगी में क्यों इतना परेशानी दे रहा है खुदा, क्यों दे रहा है, क्यों दे रहा है, सभी लोग हार मान जाते हैं। लेकिन मिर्ज़ा गालिब हार मानने वालों में से नहीं थे, ये मरते दम तक लड़े थे, ठीक है, कभी हार नहीं माने परेशानियों से। आगे बढ़ते हैं, इनके दो खुतूत के मजमुआ का नाम याद रखिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है।
यहाँ से ऑब्जेक्टिव भी पूछता है। मिर्ज़ा गालिब के ख़ुतूत का मजमुआ दर्ज ज़ैल में से कौन है? ऑप्शन ए में या फिर ऑप्शन बी या फिर सी या डी, कोई चारों ऑप्शन में से किसी में भी अगर दिखाई दे ऊद हिंदी या फिर उर्दू मुअल्ला तो टिक कर देना है। खुतूत के दो मजमूए यानी कि ख़त का दो किताब का नाम याद रखना है मिर्ज़ा गालिब का, पहला है ऊद हिंदी और दूसरा है उर्दू मुअल्ला। यहाँ पर सब्जेक्टिव भी क्वेश्चन पूछ सकता है, एक दो नंबर वाला, दो नंबर वाला क्वेश्चन पूछ सकता है कि मिर्ज़ा गालिब के दो खतूत के मजमुआ का नाम लिखिए, तो दोनों खतूत यानी कि दोनों ख़त के किताब का नाम लिखना होगा, पहला है उर्दू हिंदी, दूसरा है उर्दू मुअल्ला। अगर सब्जेक्टिव में नहीं पूछेगा तो ऑब्जेक्टिव में तो पक्का है कि पूछेगा, इसको स्टार लगा दीजिए, ये हर साल पूछा जाता है, ठीक है। यहाँ पर मैं स्टार लगा दे रही हूँ। मिर्ज़ा गालिब के दो खतूत का मजमुआ, दो ख़त के किताब का नाम याद रखना है, ऑब्जेक्टिव में भी पूछ सकता है और सब्जेक्टिव में पूछ सकता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ़ारसी तसनीफ़ की बात कर लें, यानी कि फ़ारसी में ये क्या क्या लिखे थे, तो पंज आहंग, मेहर नीम रोज़, दस्तम्बू, कुल्लियात नज़्म फ़ारसी, ये सब क्या है, इनकी फ़ारसी तसनीफ़ है और ज़्यादातर ये फ़ारसी ही जानते थे, फ़ारसी में इनको क्या बोल महारत हासिल थी, ज़्यादातर ये फ़ारसी। और फ़ारसी फ़ारसी जो है ना, इब्तदाई फ़ारसी की तालीम ये मौलवी मुअज़्ज़म से लिए थे, ठीक। और अगर इनका ज़्यादातर देखेंगे ना, उर्दू में भी शेर व शायरी जो लिखे हैं उसमें कहीं कहीं ये फ़ारसी लफ्ज़ का भी यूज़ किए हैं, ठीक है, फ़ारसी मुहावरे का भी यूज़ अपने ख़ुतूत में किए हैं, ख़त भी लिखा करते थे, ठीक है, तो उसमें भी फ़ारसी का कहीं कहीं यूज़ कर दिए हैं। तो यही एक तरह से, और मिर्ज़ा गालिब के शेर व शायरी में अक्सर फ़ारसी के ही लफ्ज़ देखने को मिलेंगे और इसी वजह से मिर्ज़ा गालिब के शेर को समझना थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि उसमें फ़ारसी के लफ्ज़ हैं ना, इसी वजह से। चलिए, और ये एक तरह से इनकी खूबी भी है, एक तरह से यूनिक बात आ जाती है ना कि उर्दू में फ़ारसी लफ्ज़, एक तरह से यूनिक बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मिर्ज़ा गालिब जो है ना पहले पहल असद तखल्लुस रखते थे। तखल्लुस किसे कहते हैं मैं आप लोगों को बताई हूँ। जब शायर शेर व शायरी लिखते समय शेर व शायरी के लास्ट लाइन में अपना जो एक ख़ास नाम इस्तेमाल करता है उसी को कहते हैं तखल्लुस। तो मिर्ज़ा गालिब पहले पहल यानी कि स्टार्टिंग में असद तखल्लुस लिखते थे, लेकिन बाद में अपना तखल्लुस बदल लिए और गालिब लगाना स्टार्ट कर दिए। यानी कि अक्सर आप लोग मिर्ज़ा गालिब के मिर्ज़ा गालिब की लिखी हुई शायरी को पढ़ेंगे ना तो लास्ट में गालिब आप लोगों को दिखाई, लास्ट लाइन में गालिब लिखा हुआ दिखाई देगा। तखल्लुस से यही पता चलता है कि किसका लिखा हुआ शायरी है, ठीक है। तो मिर्ज़ा गालिब के शेर व शायरी के लास्ट में गालिब लिखा हुआ मिलेगा, जिससे पता चलता है कि मिर्ज़ा गालिब का लिखा हुआ शेर है। और तबीयत इनकी जिद्दत पसंदी थी। ये हो सकता है कि क्वेश्चन पूछ दे, आज तक तो पूछा नहीं है, लेकिन हो सकता है इस बार पूछ दे कि मिर्ज़ा असदुल्लाह खां गालिब की तबीयत कैसी थी, ऑप्शन में दिया रहेगा जिद्दत पसंदी, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। चलिए ये हो गया मिर्ज़ा असदुल्लाह खां गालिब के बारे में सारा डिटेल्स जो कि आप लोग के बुक में दिया था वो मैं बता दी और एक्स्ट्रा अपने मन से भी बता दी, ठीक है। अब चलिए हम लोग दोनों गज़ल को पढ़ लेते हैं और दोनों गज़ल को एक एक करके और प्रत्येक लाइन का पढ़कर मैं उसका अर्थ बता देती हूँ, ठीक है। तो ये है पहला गज़ल। दायम पड़ा हुआ तेरे दर पर नहीं हूँ मैं, खाक ऐसी ज़िंदगी पे के पत्थर नहीं हूँ मैं। ये है पहला गज़ल। पहले गज़ल को मैं पढ़ देती हूँ और अर्थ बता देती हूँ, तब हम लोग दूसरे गज़ल पर जाएंगे, ठीक है। तो चलिए, पहले गज़ल के स्टार्टिंग में मिर्ज़ा गालिब लिखे हैं कि दायम पड़ा हुआ तेरे दर पर नहीं हूँ मैं, खाक ऐसी ज़िंदगी पे के पत्थर नहीं हूँ मैं। यानी कि मैं हमेशा, दर मतलब होता है दरवाज़ा, मैं हमेशा तेरे दरवाज़े पर इसी तरह पड़ा हुआ नहीं रहूँगा। खाक है ऐसी ज़िंदगी पर, लानत है ऐसी ज़िंदगी पर कि पत्थर नहीं हूँ मैं। क्या एक, मैं एक पत्थर हूँ जो कि तुम्हारे दरवाज़े पर इसी तरह पड़ा रहूँगा? मैं इंसान हूँ और इंसान एक ही जगह पर ज़िंदगी भर हमेशा के लिए नहीं रह सकता। इंसान एक जगह से दूसरे जगह जाता ही रहता है। तो मैं कोई पत्थर नहीं हूँ कि तुम्हारे दरवाज़े पर ऐसे ही पड़ा रहूँ। और खाक है ऐसी ज़िंदगी पर, मतलब लानत है ऐसी ज़िंदगी पर मैं तुम कि मैं तुम्हारे दरवाज़े पर इसी तरह पड़ा रहूँगा, ऐसा नहीं हो सकता है। मैं तुम्हारे दरवाज़े पर, तेरे दर पर इसी तरह पड़ा हुआ नहीं रह सकता। क्यों गर्दिशे मुदाम से घबरा ना जाए दिल, इंसान हूँ प्याला व सागर नहीं हूँ मैं। यहाँ पर मिर्ज़ा गालिब कह रहे हैं कि मैं इंसान हूँ, प्याला व सागर नहीं हूँ। परेशानी आएगी तो घबराना लाजमी है। तो क्यों गर्दिश गर्दिशें मुदाम से घबरा ना जाए दिल, यानी कि जब परेशानी आती है तो आदमी क्यों नहीं घबराएगा? बिल्कुल घबराएगा। मुसीबत आएगी, परेशानी आएगी तो इंसान का घबराना लाजमी है। और मैं तो खुद इंसान हूँ, प्याला व सागर नहीं हूँ, प्याला गिलास वगैरह नहीं हूँ कि अलग अलग इंसान गिलास को अपने अपने अलग अलग, मतलब एक ही गिलास होता है और उस गिलास में अलग अलग लोग पानी पीते हैं, एक ही प्याला होता है उसमें अलग अलग लोग खाते हैं, तो प्याला और गिलास नहीं घबराते हैं। और सागर जो है ऊंचाई से नीचे गिरता है, फिर उठता है, फिर नीचे गिरता है, तो सागर प्याला वगैरह मतलब मैं प्याला व सागर नहीं हूँ कि घबराऊँ नहीं, ठीक है। मैं एक इंसान हूँ और इंसान का घबराना लाजमी है, ठीक है। प्याला व सागर इसलिए कहा गया ना क्योंकि सागर जो समुद्र का पानी होता है ऊंचाई से गिरता है, ऊपर उठता है फिर नीचे गिरता है, फिर ऊपर उठता है फिर नीचे गिरता है, तो वो कभी घबराता नहीं है। उसी तरह प्याला हो गया, गिलास हो गया, एक ही प्याला एक ही गिलास से तरह तरह अलग अलग लोग पानी पीते हैं, कभी कोई दूसरा इंसान पिया, कभी दूसरा इंसान, ठीक है ना। तो प्याला सागर नहीं घबराते हैं, ठीक है। लेकिन मैं तो इंसान हूँ ना, और इंसान के ज़िंदगी में परेशानी आए और मुसीबत आए और इंसान ना घबराए, ऐसा तो बिल्कुल हो ही नहीं सकता है। इंसान का घबराना लाजमी है। यारब ज़माना मुझको मिटाता है किस लिए, लोहे जहाँ पे हर्फ़ मुकर्रर नहीं हूँ मैं। कितना अच्छा लाइन है, यारब ज़माना मुझको मिटाता है किस लिए, लोहे जहाँ पर लोहे जहाँ पर हर्फ़ मुकर्रर नहीं हूँ मैं। यानी कि यहाँ पर बोल रहे हैं मिर्ज़ा गालिब की या रब या खुदा, ये ज़माना मुझको किस लिए मिटाना चाहता है, लौहे जहाँ पर हर्फ़ मुकर्रर नहीं हूँ मैं, यानी कि मैं उस दुनिया में हर्फ़ मुकर्रर नहीं हूँ, यानी कि दो बार लिखा हुआ हर्फ नहीं हूँ, दो बार लिखा हुआ अक्षर नहीं हूँ कि एक को काट दो तो एक से काम चल जाएगा। यानी कि इस दुनिया पर मैं दो नहीं हूँ कि एक को मिटा दो एक को मार दो तो एक है तो काम चल जाएगा। मैं इस दुनिया में अकेला हूँ और या खुदा ये ज़माना मुझको किस लिए मिटाना चाहता है।
ठीक है, किस वास्ते अजीज़ नहीं जानते मुझे, लाल व ज़ुमुर्द व ज़र व गौहर नहीं हूँ मैं। बोल रहे हैं कि किस वास्ते अजीज़ यानी कि ख़ास लोग मुझे नहीं जानते, मैं लाल व ज़ुमुर्द व ज़र व गौहर नहीं हूँ मैं। देखिए लाल का मतलब होता है बेशकीमती पत्थर, ज़ुमुर्द का मतलब होता है, इसका भी मतलब लाल ज़ुमुर्द मतलब बेशकीमती पत्थर, जवाहरात वगैरह होता है, और ज़र मतलब सोना, गौहर मतलब मोती। ठीक है, तो मैं कोई कीमती पत्थर नहीं हूँ, मैं सोना मोती हीरे जवाहरात नहीं हूँ, मैं एक इंसान हूँ और इंसान से एक दूसरा इंसान क्यों नहीं बात कर सकता है? तो लोग मुझसे क्यों नहीं बात करते हैं? जो ख़ास लोग हैं वो मुझसे बात क्यों नहीं करते हैं? इस शेर के ज़रिए मिर्ज़ा गालिब यही बताना चाहते हैं कि आजकल जो लोग हैं ना, जिस इंसान से काम रह रहा है उसी इंसान से बात कर रहे हैं, बाकी लोग भाड़ में जाए, बाकी जिनसे काम नहीं है उनके तरफ लोग मुड़ कर भी नहीं देख रहे हैं, मुंह भी नहीं देख रहे हैं। ठीक है, इसके ज़रिए, इस शेर के ज़रिए मिर्ज़ा गालिब यही बताना चाहते हैं कि मैं कोई कीमती पत्थर नहीं हूँ, मैं मोती हीरे जवाहरात नहीं हूँ, मैं एक इंसान हूँ और इंसान से एक इंसान क्यों नहीं बात कर सकता है, लेकिन फिर भी ये जो ख़ास लोग हैं वो मुझसे बात क्यों नहीं करते हैं। ठीक है, तो इसके ज़रिए यही बताना चाहते हैं कि सभी लोग जो है ना आजकल सेल्फिश हो गए हैं, अपना काम बनता और भाड़ में जाए जनता। मैं आप लोगों को बताई हूँ ना, अपना काम बनवाने के लिए, निकलवाने के लिए जिससे काम है उसी से आजकल लोग बात कर रहे हैं और बाकी लोग जाए भाड़ में। ठीक है, बाकी लोगों से मतलब जिससे काम है उसी से बात करो और जैसे ही काम निकला फिर उसको भी छोड़ दो, उसके तरफ भी आजकल लोग नहीं देख रहे हैं। काम निकल जाने के बाद भी जिस व्यक्ति से काम था उससे काम निकल गया तो उसको उसके तरफ भी नहीं देखते हैं। तो इस तरह हो रहा है आजकल। वही वही वाला जो ख़यालात है, वही ख़यालात जो है ना मिर्ज़ा गालिब इस शेर में ज़ाहिर कर दिए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। गालिब वजीफ़ा ख्वार हूँ, गालिब वजीफ़ा ख्वार हो, दो शाह को दुआ, वह दिन गए जो कहते थे नौकर नहीं हूँ मैं। यहाँ पर बोल रहे हैं मिर्ज़ा गालिब, देखिए गालिब तखल्लुस यूज़ किया है ना कि गालिब वजीफ़ा ख्वार हो, यहाँ पर गालिब तखल्लुस यूज़ किया गया है, यानी कि इस शेर से पता क्या चल रहा है कि ये मिर्ज़ा गालिब का लिखा हुआ शेर है। ठीक है, तो यहाँ पर बोल रहे हैं मिर्ज़ा गालिब कि गालिब अपने आप को बोल रहे हैं कि गालिब तुम वजीफ़ा ख्वार हो, यानी कि तुम सरकार से पेंशन लेते हो, वजीफ़ा लेते हो, तो इसीलिए तुम शाह को दुआ दो, यानी कि बादशाह सरकार को दुआ दो। वह दिन गए, वह दिन चला गया जो कहते थे कि नौकर नहीं हूँ मैं। वह दिन चला गया जब तुम कहते थे कि नौकर नहीं हूँ मैं, लेकिन अब तुम सरकार से पेंशन लेते हो, तो अब तुम सरकार यानी कि बादशाह को दुआ दो। ठीक है, तो ये हो गया पहला गज़ल कंप्लीट। अब चलिए दूसरे गज़ल की तरफ बढ़ते हैं और इसको भी पढ़कर फटाफट मैं कंप्लीट करती हूँ, वैसे भी बहुत ज़्यादा लेट भी हो रहा है। चलिए फटाफट दूसरे गज़ल में लिखे हैं मिर्ज़ा गालिब कि सब कहाँ कुछ लाला व गुल में नुमाया हो गई, खाक में क्या सूरतें होंगी कि पिन्हा हो गई। यहाँ पर मिर्ज़ा गालिब कह रहे हैं कि सब कहाँ कुछ लाला व गुल में नुमाया हो गई, यानी कि सब कुछ ज़ाहिर नहीं हो पाता है, सब कुछ ज़ाहिर नहीं हो पाता है। हमारे सामने जितने भी चेहरे थे ना, खूबसूरत खूबसूरत चेहरे, अलग अलग तरह तरह के चेहरे, सभी इस ज़मीन में दफन हो गई, यानी कि खाक में मिल गई, ठीक है, इस मिट्टी के नीचे दब गई, लेकिन फिर भी सब कहाँ कुछ लाला हो, यानी कि खाक में क्या सूरतें होंगी कि पिना हो गई, सभी सूरतों को नहीं, कुछ ऐसी सूरतें जो कि खूबसूरत थी, ठीक है, कुछ कुछ सूरतें जो होती है ना, चेहरे अभी मुझे याद आ रही हैं, ठीक है, इस खाक में मिली हुई कुछ कुछ ऐसे ऐसी सूरतें हैं, यानी कि चेहरे हैं जो कि उभर कर सामने आ रही है, यानी कि मुझे उसकी याद आ रही है। वैसे तो हमारे सामने ढेर सारे चेहरे थे जो कि इस खाक में मिल गई, लेकिन कुछ कुछ खूबसूरत चेहरे हैं जो कि हमें याद आ रही हैं, ठीक है। कैद में याकूब ने ली गोना यूसुफ की खबर, लेकिन आंखें रोज़ने दीवारें ज़िंदा हो गई। देखिए ये मिर्ज़ा गालिब का कंप्लीट यानी कि पूरा का पूरा गज़ल नहीं दिया गया है, पूरा गज़ल जो है ना मिर्ज़ा गालिब का बहुत लंबा है, उसमें से कुछ कुछ गज़ल, उसमें से कुछ कुछ शेर को उठाकर डाल दिया गया है, पूरा नहीं दिया गया है। अगर आप लोग ग्रेजुएशन में जाएंगे और अगर आप लोग उर्दू लेते हैं सब्जेक्ट, तो आप लोग को मिर्ज़ा गालिब के बारे में पढ़ना होगा और वहाँ पर आप लोगों को पता चलेगा कि टोटल मतलब पूरा का पूरा गज़ल क्या किस तरह से है। ये अभी आधा दिया गया है, कुछ कुछ शेर को उठाकर डाल दिया गया है, पूरा नहीं दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर बोल रहे हैं कि कैद में याकूब ने ली गोना यूसुफ की खबर। याद रखिएगा याकूब अलैहिस्सलाम यूसुफ अलैहिस्सलाम के पिताजी रहते हैं, यानी कि वालिद रहते हैं, और यूसुफ अलैहिस्सलाम याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे थे। कभी कभी यहाँ पर क्वेश्चन पूछ देता है और इनफैक्ट बहुत बार पूछा भी गया है कि याकूब अलैहिस्सलाम और यूसुफ अलैहिस्सलाम में क्या निस्बत है, यानी कि क्या रिश्ता है, क्या संबंध है। तो आप लोगों को आंसर लिखना होगा, सब्जेक्टिव में पूछता है तो आप लोगों को आंसर लिखना होगा कि याकूब अलैहिस्सलाम और यूसुफ अलैहिस्सलाम में बाप और बेटे का रिश्ता है, ठीक है। हो सकता है कि ऑब्जेक्टिव में भी पूछ दे, याद रखना है। यहाँ पर बोल रहे हैं, यहाँ पर बोला जा रहा है इस शेर में कि याकूब अलैहिस्सलाम को अपने बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम की कोई ख़बर नहीं थी, क्योंकि आप लोग जानते भी होंगे यूसुफ अलैहिस्सलाम और या, यूसुफ अलैहिस्सलाम जो है ना बचपन में ही अपने पिताजी वालिद जो है याकूब अलैहिस्सलाम उनसे बिछड़ गए थे। तो याकूब अलैहिस्सलाम को अपने बेटे की कोई ख़बर नहीं थी कि उनका बेटा किस हाल में है, कैद खाने में अगर है तो फिर याकूब अलैहिस्सलाम को मिलने भी नहीं दिया जा रहा था यूसुफ अलैहिस्सलाम से। लेकिन आंखें रोज़ने दीवारें ज़िंदा हो गई, यानी कि कैद खाना का जो दीवार था ना, ऐसा लग रहा था कि उसके बाहर से याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे को देख रहे हैं, ऐसा लग रहा था। भले ही याकूब अलैहिस्सलाम को यूसुफ अलैहिस्सलाम से मिलने नहीं दिया जा रहा था, अपने बेटे की कोई खबर नहीं थी याकूब अलैहिस्सलाम को, लेकिन फिर भी ऐसा लग रहा था कि आंखें रोज़ने दीवारें ज़िंदा हो गई, यानी कि जिस कैद खाने में यासूफ याकूब अलैहिस्सलाम यूसुफ अलैहिस्सलाम थे, यूसुफ अलैहिस्सलाम, उस कैद खाने की जो दीवारें हैं ना, ऐसा लग रहा था कि उन दीवारों में वो उन दीवारों में आंखें बन गई हैं।
जिससे याकूब अलैहिस्सलाम देख पा रहे हैं अपने बेटे को, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ इसी तरह का ख्याल जो है ना ज़ाहिर किया गया इस शेर में। आगे बढ़िए, जुए खूं आंखों से बहने दो कि है शाम फ़िराक, मैं यह समझूंगा कि शमे दो फ़रोज़ा हो गई। यहाँ पर बोल रहे हैं मिर्ज़ा गालिब कि जुए खूं आंखों से बहने दो, यहाँ की आंखों से ये जो खून के आंसू है इसको बहने दो कि है शाम फ़िराक, यानी कि आज जुदाई की रात है और इसीलिए हमारे आंखों से जो खून के आंसू बह रहे हैं इसे बहने दो। मैं यह समझूंगा कि शमे दो फ़रोज़ा हो गई, यानी कि मैं यह समझूंगा कि जो दो शमा हैं वो जल गई हैं, ठीक है। तो इस शेर में मिर्ज़ा गालिब जुदाई की रात और उसके गम को ज़ाहिर किए हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से अपने ख़यालात को शेर व शायरी के अंदाज़ में ढालने का हुनर मिर्ज़ा गालिब को के पास था, ठीक है। आगे बढ़िए, मैं चमन में क्या गया गोया दबिस्तान खुल गया, बुलबुलें सुनकर मेरे नाले गज़ल ख्वाह हो गई। यहाँ पर बोल रहे हैं कि मैं चमन में क्या गया गोया दबिस्तान ही खुल गया, ऐसा लग रहा था कि स्कूल खुल गया हो, मदरसा खुल गया हो। बुलबुलें सुनकर मेरे नाले गज़ल ख्वाह हो गई, यानी कि मेरे गम को, मेरी कहानी को, मेरी दर्द भरी कहानी को सुनकर बुलबुलें भी जो है ना वो गज़ल ख्वाह हो गई, यानी कि वो भी गज़ल गाने लगी, ठीक है। हम वाहिद हैं, हमारा कैश है तर्क रसूम, मिल्लतें जब मिट गई अज्जा ईमां हो गई। यहाँ पर बोल रहे हैं कि हम वाहिद हैं, हम खुदा को एक मानने वाले हैं और हम हमारा जो धर्म है वो तर्क रसूम है, यानी कि रस्म को छोड़ देना, रस, रस्म रिवाज के ख़िलाफ़ होना, ये हमारा धर्म है। जितने भी रस्म रिवाज होते हैं ये रस्म रिवाज के मैं ख़िलाफ़ हूँ और मैं खुदा को एक मानता हूँ और खुदा को एक मानना ही हमारा सबसे बड़ा धर्म है, मैं ये रस्म रिवाज को नहीं मानता हूँ, ठीक है। और यही हाँ, मतलब आप बोल सकते हैं यही अज्ज़ाए ईमां है, यानी कि ईमान का सबसे बड़ा जुज़ यही है, ठीक है। रंज से खोगर हुआ इंसान तो मिट जाता है रंज, मुश्किलें मुझ पर पड़ी इतनी के आसा हो गई। रंज यानी कि गम, गम से खोगर हुआ इंसान तो मिट जाता है रंज। देखिए जब एक बार परेशानी आती है ना ज़िंदगी में, पहली बार जब मुश्किलें आती है, गम आता है ज़िंदगी में, तो इंसान घबरा जाता है। लेकिन जब बार बार मुसीबतें आएगी, बार बार परेशानियाँ आती है ना, तो उससे लड़ते लड़ते इंसान को आदत हो जाता है, फिर घबराना वो भूल जाता है। तो वही बोला जा रहा है कि रंज से खोगर हुआ इंसान तो मिट जाता है रंज, यानी कि रंज गम बार बार ज़िंदगी में आती है ना, उसका आदत लग जाता है ना, तो इंसान की ज़िंदगी से रंज मिट जाता है, ठीक है। गम परेशानियाँ जो है ना, घबराहट, वो सब कुछ मिट जाता है। मुश्किलें मुझ पर पड़ी इतनी कि आशा हो गई। मिर्ज़ा गालिब अपने आप को कह रहे हैं कि मुझ पर मुश्किलें इतना ज़्यादा पड़ी ना कि मुश्किलें मुझको आसान लगने लगी। वही बात है, एक बार जब पहली बार आप लोग एग्ज़ाम देने गए होंगे तो बहुत ज़्यादा आप लोगों को डर लगा होगा, घबराहट हुई होगी बहुत ज़्यादा कि पता नहीं किस तरह होगा। लेकिन जब आप इसी एग्ज़ाम को बार बार देंगे ना, मैट्रिक का, इंटर का, फिर उसके बाद से ग्रेजुएशन या फिर कोई कंपटीशन एंट्रेंस निकालेंगे, बार बार एग्ज़ाम देने से डर ही भाग जाता है। और किसी काम को बार बार करने से उस काम से जो डर होता है ना, घबराहट, वो हमेशा के लिए चला जाता है। अब देखिए उस्तानिया दो, फ़ुकानिया दो, मौलवी दो, आलिम, उसके बाद से और इधर दो टेंथ ट्वेल्थ यानी कि मैट्रिक इंटर, फिर ग्रेजुएशन, या फिर अगर आप लोग को कॉम्पिटिटिव निकालना है, एंट्रेंस निकालना है, एग्ज़ाम देते देते जो है ना स्टूडेंट बोला जाता है उसको डर ख़त्म हो जाता है। तो वही बोला जा रहा है कि रंज है इंसान की ज़िंदगी में पहली बार आता है परेशानी तो इंसान घबरा जाता है, लेकिन बार बार जब परेशानियाँ गम की आदत पड़ जाती है ना तो इंसान को वो गम आसान लगने लगता है और गम मिट जाता है। उसी तरह मेरी ज़िंदगी पर परेशानी आई थी, लेकिन मुझ पर इतनी ज़्यादा परेशानी और मुश्किलें पड़ी कि ये सब कुछ आसान हो गई। यूँ ही अगर रोता रहा गालिब तो ए अहले जहाँ, देखना इन बस्तियों को तुमके वीरा हो गई। यहाँ पर गालिब, मिर्ज़ा गालिब अपना तखल्लुस गालिब यूज़ किए हैं और बोल रहे हैं कि यूँ ही अगर रोता रहा गालिब ना तो देखना इन बस्तियों को तुम के वीरा हो गई। इन बस्तियों को देखना कि सारे इस बस्तियों के जितने भी लोग हैं ना सभी लोग तुम्हें छोड़ कर चले जाएंगे। यूँ ही अगर रोता रहा, अगर तुम इसी तरह रोते रहे तो सभी लोग समझेंगे कि तुम नाटक कर रहा है, हमेशा रोते ही रह रहा है, रोते ही रह रहा है। अगर तुम इसी तरह रोते रहे तो देखना ये बस्तियाँ जो है ना वीरा हो जाएगी, यानी कि सभी लोग तुमको छोड़कर चले जाएंगे। इसीलिए रोना बंद करो। ये लास्ट लाइन था और दूसरा गज़ल कंप्लीट। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। आई होप आप लोगों को हर एक एक पॉइंट गज़ल का भी खुलासा समझ में आया होगा, किस तरह मिर्ज़ा गालिब अपने ख़यालात को ज़ाहिर किए हैं गज़ल में शेर के ज़रिए, वो आप लोगों को पता चल गया होगा। पूरा गज़ल का मैं खुलासा कर दी, मिर्ज़ा गालिब के बारे में भी आप लोग पढ़ लिए। आप लोग स्क्रीनशॉट नहीं लिए हैं तो ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। स्क्रीनशॉट लेने का भी मौका मैं दे दे रही हूँ। आई होप स्क्रीनशॉट भी आप लोग ले लिए होंगे। चलिए तो आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। और हाँ, वीडियो को अभी तक शेयर वगैरह नहीं किए हैं तो ज़रूर शेयर करें, लाइक करके ही जाए। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ अगर समझ में आया है तो लाइक तो बनता है, बिना लाइक किए आप लोगों को जाना मना है। <laughs> इसीलिए आप लोग लाइक ज़रूर करें, दूसरों तक वीडियो को पहुँचाने की कोशिश करें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।